जय मसीह के दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है मरकुस की पुस्तक, उसका पहला अध्याय और उसका पैंतीसवां वचन। वचन कहता है, भोर को जब अंधेरा ही था वो उठा और बाहर निकलकर एकांत में गया और वहां प्रार्थना करने लगा। धन्यवाद पिता परमेश्वर, तेरी उपस्थिति में जीवन है। तूने हमें अद्भुत हथियार दिया है और उसका नाम है प्रार्थना। दोस्तों, प्रार्थना क्या है? प्रार्थना हमें परमेश्वर से बातचीत करना सिखाती है। प्रार्थना हमें परमेश्वर के करीब लेके जाती है। प्रार्थना हमें परमेश्वर के मन की बातों को हमारे जीवन में कैसे उतरती हैं बताती है। परमेश्वर की योजनाओं के बारे में प्रार्थना हमें बताती है। प्रार्थना हमें दुश्मनों से लड़ना सिखाती है। प्रार्थना परमेश्वर की योजनाओं को बदलना सिखाती है। प्रार्थना हमें जीवन देती है। प्रार्थना हमें ज्ञान देती है। प्रार्थना प्रार्थना हमें आत्मा का प्रकाशन देती है। प्रार्थना प्रार्थना हमारा हाथ पकड़कर परमेश्वर के साथ साथ लेके चलती है और प्रार्थना हमें सुखदायक जीवन के झरनों तक लेके जाती है। प्रार्थना अद्भुत है। यही सीखा है हमने प्रार्थनाओं के द्वारा और यही यीशु मसीह ने सिखाया है। जब भोर होती थी यीशु मसीह प्रार्थना के लिए निकल जाते थे। पूरी रात यीशु मसीह, लूका छः का बारह कहता है कि पूरी रात रात भर यीशु मसीह प्रार्थना करते थे। प्रार्थना करने में बताते बपतिस्मा लेने के समय जब उन्होंने प्रार्थना किया, लूका तीन इक्कीस बताता है कि आकाश खुल गया और पवित्र आत्मा आया है। हालेलुया। जब हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर का स्वर खुलता है। जब हम प्रार्थना करते हैं हम परमेश्वर की वाणी को सुनते हैं। जब हम प्रार्थना करते हैं हम परमेश्वर के स्पर्श को पाते हैं। जब हम प्रार्थना करते हैं अपनी आत्मा में जिंदा हो जाते हैं। जब हम प्रार्थना करते हैं तो परमेश्वर के करीब जाते हैं। जब हम प्रार्थना करते हैं तो हम अपने मन में शांति पाते हैं, अपने मन में संघर्ष को दूर करते हैं। और पर आप जब हम प्रार्थना करते हैं तो परमेश्वर की उपस्थिति को महसूस करते हैं। यीशु मसीह ने जब प्रार्थना की, अद्भुत आशीषों की बारिश उनके जीवन में होती थी। उन्होंने चेलों को चुना प्रार्थना करके। लूका नौ अठारह कहता है कि उन्होंने जब चेलों को चुना उससे पहले उन्होंने प्रार्थना की। हर हर काम करने से पहले यीशु मसीह प्रार्थना करते थे। यीशु मसीह का रूपांतरण हुआ उस समय उन्होंने प्रार्थना की। लूका नौ उनतीस कहता है रूपांतरण करते समय, प्रार्थना करते समय उनका रूप बदल गया। लोगों ने देखा कि वो मनुष्य से प्रभु बन गए हैं। अद्भुत अद्भुत आकर्षित वो नूर उनके चेहरे पर आ गया। दोस्तों, जब हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर का नूर हमारे चेहरे पर उतरता है। जब हम प्रार्थना करते हैं तो परमेश्वर का नूर हमारे चेहरे पर उतरता है और हमारी बुद्धि को खोलता है। दोस्तों, जब आप प्रार्थना करते हैं आपकी बुद्धि खुलती है और आप परमेश्वर को समझ सकते हैं, जान सकते हैं, पहचान सकते हैं। आप ये जान सकते हैं। प्रार्थना हमें बताती है कि शैतान कौन है और परमेश्वर कौन है, शक्ति कौन है और दुर्व्यवहार कौन करने वाला, षड्यंत्र को आपके जीवन में लाने वाला कौन है, वो शैतान। ये कौन बताता है? प्रार्थना। इसलिए जब आप प्रार्थना करते हैं तो परमेश्वर आपकी उपस्थिति को, आपके आशीष को, आपकी बुद्धि को खोलता है और परमेश्वर आपको वो ज्ञान देता है जो कि परमेश्वर अपने चुने हुए को देता है। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। पतरस के लिए यीशु मसीह ने प्रार्थना की थी। लूका बाईस बत्तीस में कि मैंने तेरे लिए प्रार्थना की है। प्रार्थनाएं अद्भुत आशीषों को लेकर आती हैं। हमें धन्यवाद की प्रार्थना करनी है कि परमेश्वर ने हमारे लिए क्या-क्या किया है। सुबह उठते ही हमें धन्यवाद की प्रार्थना करनी है कि पिता तूने हमारे जीवन में अद्भुत शिफा दी है, धन्यवाद तूने अपने इकलौते पुत्र को भेजकर हमें पापों श्रापों से मुक्त किया है, धन्यवाद तूने हमें वो, वो, वो मुक्त किया है, धन्यवाद परमेश्वर तूने हमें सामर्थ्य से भर दिया है, और धन्यवाद तूने हमें प्रार्थना करनी सिखाई है। यीशु मसीह ने प्रार्थना, प्रार्थना जब की है, उन्होंने आंसुओं में, आंसुओं से के साथ उन्होंने प्रार्थना की है। इब्रानियों पाँच का सात कहता है कि अपनी देह में रहने के दिनों में मसीह ने उससे जो उसको मृत्यु से बचा सकता था, उच्च स्वर से पुकार पुकार कर आंसू बहा बहा कर प्रार्थनाएं और विनती की, और आज्ञाकारिता के कारण उनकी सुनी गई। हालेलुया। जब हम प्रार्थना करते हैं तो हमारी आज्ञा परमेश्वर की आज्ञा के अनुसार, जब हम प्रार्थना करते हैं तो परमेश्वर की इच्छा को जानते हैं, जब हम प्रार्थना करते हैं तो उसकी आज्ञा के अनुसार अपने जीवन को बिताते हैं। मेरे दोस्तों, मेरे भाई, हमें घुटने टेक कर प्रार्थना करनी है। यीशु मसीह ने घुटने टेक कर प्रार्थना की लूका बाईस इकतालीस से चवालीस के बीच में, और उन्होंने कहा कि पिता तेरी इच्छा नहीं, मेरी इच्छा नहीं, पर तेरी इच्छा पूरी हो। यस लॉर्ड। प्रार्थना हमें सिखाती है कि परमेश्वर की इच्छा हमारे जीवन में हो। प्रार्थना हमें सिखाती है दुश्मनों को माफ़ करना। प्रार्थना हमें सिखाती है जो हमें सताते हैं उनके लिए प्रार्थना करना। प्रार्थना हमें सिखाती है कि हम किस तरीके से परमेश्वर के पास रहें। प्रार्थना हमें सिखाती है कि हम किस तरीके से अपने आप को जांचें। प्रार्थना हमें सिखाती है कि हम किस तरीके से दीन और नम्र बनकर परमेश्वर के चरणों में रहें। प्रार्थना हमें सिखाती है कि जब हम प्रार्थना करते हैं सब्र के साथ तो सिंहासन परमेश्वर छोड़कर हमको उठाता और अपने गले लगाता है। इसलिए प्रार्थना करना हमारे जीवन में बहुत ज़रूरी है। मेरे भाई, मेरे बहन, मेरे दोस्तों, इसी समय हम अगर अपने आप को नतमस्तक करें, घुटने टेकें और उसके जीव और उसके सामने प्रार्थना करते हुए आए, अकेले में प्रार्थना करना है, गुप्त रूप में प्रार्थना करना, अपने हृदय को खोलना परमेश्वर के सामने। यस लॉर्ड, धन्यवाद पिता परमेश्वर, तेरी उपस्थिति का आशीष हमारे साथ है। इसलिए प्रार्थनाओं में अपने जीवन को बिताइए मेरे भाई। इस अंतिम समय में, इस, इस संकट के समय में, इस अशांति के समय में, इस संघर्ष के दिनों में हमें प्रार्थना करते हुए अपने जीवन को बिताना है और अपने सुख को नहीं खोना है, अपनी शांति को नहीं खोना है, अपने आनंद को नहीं खोना है। वो प्रेम जो यीशु मसीह ने हमें दिया है मुफ्त में, उस प्रेम को हमें दुनिया तक पहुंचाना है। प्रार्थना करते हुए हमें अपने जीवन को बिताना है। इसलिए आइए हम प्रार्थना करते हैं। धन्यवाद देते पिता परमेश्वर, आपके पवित्र सामर्थ्य नाम में अद्भुत शिफा है। हम प्रार्थना करते हैं सुनने वाले हर भाई बहन के लिए आशीष, सुख और चंगाई मांगने, ताकि हम वो प्रार्थना का हथियार अपने जीवन में लेकर चलें और हर वक्त, हर पल, हर क्षण, हर समस्या का समाधान प्रार्थना के द्वारा परमेश्वर आपके द्वारा हो। यीशु मसीह के पवित्र सामर्थ्य नाम से मांगते हैं, आमीन, आमीन, आमीन।